अलेकुम जी आज मैं आपके साथ अपनी मन पसंद एक डिश की रेस्पी शेयर करने लगी हूँ मैं बनाने लगी हूँ फिर नी तो चलने इसे बनाना स्टार्ट करते हैं बनाने के लिए यहां पे मैंने तीन टेबल स्पून के करीब चावन ले लिये थे और इन्हें तकरीबन आदा घेंटा पहले भी गो लिया था और यह भूलने के बाद काफी जादा हो गये अब इन में मैं तकरीबन आदी प्याली के करीब दूड डालके तो इसको अच्छी तरह ग्रैंड कर लिती हूँ जादा डरा सा पीसना है ज्राओषण पारीयक बीशना हो और ज्रादा इसके मोटे मोटे दाने भी इसके तो भी नांगे पीसना लिए यह भीख चावल के शावलों में इसमें बीच बार्यक बीचिए ज़ीना दूदा in यह बीजार्ग शावलoh उगे अब इसके अंदर ये जो मैंने चावल और सबस अलाइची को इसी तरह ग्रैंड करके रखा था वो इसमें चले जाएंगे और इसको बिल्कुल मैंने पौडर नहीं बनाया हलके हलके समिड दाने दाने से वो पीसा और सबस अलाइची ऐगर हम इस तरह पीसेंगे तो वो आराम से पीस जाएगी खाली पीसेंगे तो वो इतनी अच्छे से पौडर उसका नहीं बनता तो यह सारा मैं इसमें डाल लेती ह और इसमें ऐसे continue चम्मच हलाते रहना है अगर हम इसमें चम्मच नहीं हलाएंगे तो हमार जो फिर्णी है वो नीचे लग जाएंगे यहां पर देखें भी फिर्णी को तकरीबन 10 मिंट हो गया है बिलकुल हलकी आप पर मैं इसको पका जाएंगे और साथ इसमें मैं continue चम्मच नहीं हलाएंगे तो जो चावल है वो नीचे बैठ जाएंगे और नीचे लग जाएंगे तो इसमें साथ साथ में चम्मच हलाना आप फिर्णी में बहुत जरूरी है फिर्णी को पकते हुए तकरीबन 15 मिंट हो गया है यहां पर मैं थोड़ से एक टेबल स्पून के करीब यह कटे हुए बदाम दाल दूगी ताकि इनका फ्लेवर भी इसके अंदर अप्छी तरह आ जाए और इसको मजीद मैं तकरीबन 15-20 मि देसी घी डाल दूगी देसी घी इसमें एक टेबल स्पून डालने से इसमें बहुत अच्छा एक फ्लेवर आएगा एक रिचनस आएगी और इसका टेस्ट बिल्फुल मुफलिफ हो जाएगा इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेती हो अभी मैं इसके अंदर चीनी नही डा दूगी आप अपने टेस्ट के मताबिक कम यह जादा कर सकते हैं और मैं मीठा जादा पसंद नहीं करते हैं इसलिए मैं इसमें हल्की चीनी डालूगी के साथ ही दो टेबल स्पून के करीब मैं ड्राय मिल्क पॉडर डाल दूगी इससे इसका फ्लेवर बिल्कुल ऐसे आग इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूं चूला यहां पे मैं बंद कर लेती हूं तो यह ठंडी होने के बाद मजीद गाड़ी हो जाएगी और मट्री के प्यालो में फिरनी डालने लगी है। मत्री बर्तन देखे वैसी बच्पन की यादें ताजा हो जाती है। यहां पर देखें जी बहुत ही मज़े की हमारी फिरनी बन के त्यार होगी आप लोगों ने भी इसको लाजमी ट्राय करना है और मुझे कमेंट्स में बताना है कि आपको मेरी रेस्पीज कैसी लग रही है और मेरी वीडियो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और झाल